Hello everyone, this is Ritu और स्वागत है आप सभी का CTET previous year questions की सीरीज़ में। इस सीरीज़ में हम डिस्कस कर रहे हैं सोशल साइंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को विद एक्सप्लेनेशन। आज की इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं 1 जनवरी 2022 के क्वेश्चंस को। इसके कुछ क्वेश्चंस हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं। You can also follow me on social media, Facebook page, Insta ID और टेलीग्राम चैनल, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन है, स्टेटमेंट दी हुई है, अजर्शन और रीज़न। अजर्शन दिया है और कारण दिया है, आपको बताना है कौन सा इसमें सही रहेगा। सही ऑप्शन इसमें देख लेते हैं। सही ऑप्शन हो जाएगा पहला, both A and R are true, R is the correct explanation of A. 19वीं शताब्दी के दौरान जब लड़कियों के लिए पहला स्कूल खोला गया तो लोग उनसे डरते थे। किनसे डरते थे? स्कूलों से डरते थे। और स्कूलों से क्यों डरते थे, उसका कारण दिया हुआ है कि लोगों को डर था कि स्कूलों की यात्रा करने से लड़कियों पर दुष्प्रभाव पड़ेगा, क्योंकि अब तो लड़कियां घर पे रहती हैं, लेकिन जब रास्ते से गुजर के जाएंगी और स्कूल पहुंचेंगी तो वो जो वो जो टाइम पीरियड रहेगा उनके यात्रा करने का, उससे उन पर बुरा असर पड़ेगा, ऐसा माना जाता था। तो अभी कथन दिया है और कारण दिया है क्यों ऐसा होता था बेसिकली। तो यहाँ पर इस वजह से पहला ऑप्शन सही हो जाएगा, क्योंकि दोनों ही सही हैं और एक्सप्लेनेशन भी बिल्कुल सही दी हुई है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, भारत में ब्रिटिश शासन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। तो ब्रिटिश शासन के बारे में दिया हुआ है दो कथनों को, और यहाँ पर आपको बताना है कौन सा यहाँ पर सही है। एक तरह से हम कहेंगे एजर्शन और रीज़न ही दिए हुए हैं। तो ये जो एक रीज़न दिया होता है, सेकंड जो यहाँ पर दिया होता है ना, यहाँ पर रीज़न जो लिखा रहता है या फिर रीजनिंग जो लिखा रहता है, वो होता है पहले वाले का रीज़न कि क्यों ऐसा है। तो रीज़ आपको इस तरह से कनेक्ट करने करके इसको पढ़ना होता है, जैसे कि हमने भी लास्ट वाले क्वेश्चन में किया था कि नरमपंथियों ने मांग की कि भारत में भी सिविल सेवा परीक्षा आयोजित की जानी चाहिए। ऐसा क्यों था? तो उसका कारण ये दिया हुआ है कि यह नरमपंथियों की एक प्रमुख मांग की मांग थी कि भारतीयों को उच्च पदों पर रखा जाए। यहाँ पर सही ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर भी फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा, both A and R are true and R is the correct explanation of A. तो मैंने क्या बताया, पहला जो ये अजर्शन दिया होता है हमें, स्टेटमेंट जो दिया होता है, ये दूसरा वाला जो होता है रीज़न, ये इस वाले स्टेटमेंट का कारण दिया है कि ये वाला जो ये वाली जो चीज़ है ये क्यों है, इसका जो कारण है वो ये सही है, सही दिया हुआ है यहाँ पर या नहीं। तो इस तरह से आपको कनेक्ट करना होता है। तो यहाँ पर बात करें तो देखो नरमपंथी जो थे, जो मॉडरेट्स थे, हमने इसके बारे में पीछे भी पढ़ा था, मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बारे में। तो मॉडरेट्स जो थे, ज़्यादा डिमांड नहीं थी इनकी, इनकी डिमांड थी कि जो भारतीय हैं उनको एडमिनिस्ट्रेशन का हिस्सा बनाया जाए, एडमिनिस्ट्रेशन में उनको आ, मतलब भागीदार बनाया जाए। भारतीयों को वो पूरी आज़ादी की डिमांड नहीं कर रहे थे जिस तरह से गर्मपंथी कर रहे थे। तो अब इन्होंने कहा कि सिविल सेवा परीक्षा आयोजित की जानी चाहिए, और उसका कारण क्या था कि इनका कारण था कि भारतीयों को भी उच्च पदों पर रखा जाए, जिस तरह से उच्च पदों पर भारतीयों को नहीं रखा जाता था, वो डिमांड थी इनकी मॉडरेट्स की। तो उसका रीज़न जो दिया है बिल्कुल करेक्ट दिया है यहाँ पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोलेट सत्याग्रह के संदर्भ में इन कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। तो रोलेट सत्याग्रह जो हुआ था वो बेसिकली रोलेट एक्ट के विरोध में हुआ था। गांधी जी ने ये शुरुआत करी थी इसकी। और यहाँ पर सही ऑप्शन की बात करें तो पहला हो जाएगा both A and B are true. Rowlatt Act ने मौलिक अधिकारों पर अंकुश लगाया, मतलब कि जो फंडामेंटल राइट्स थे लोगों के, उनका एक तरह से हनन किया इन्होंने। पुलिस शक्तियों को इन्होंने मजबूत किया। अभी इस एक्ट के बारे में जानेंगे तब आप समझ पाएंगे कि ऐसा क्यों हुआ। दूसरा है मोहम्मद अली जिन्ना। महात्मा गांधी और अन्य लोगों ने तर्क दिया कि सरकार को लोगों की बुनियादी स्वतंत्रता को प्रतिबंधित करने का कोई अधिकार नहीं है। सीधे सीधे कह सकते हैं कि इन दोनों ने इस एक्ट का विरोध किया था, रोलेट एक्ट जो था उसका विरोध किया था, और महात्मा गांधी ने इसी वजह से रोलेट सत्याग्रह भी स्टार्ट किया। तो ए और बी यहाँ पर सही है और सी गलत है। भले ही हिंदू मुसलमान रोलेट एक्ट के खिलाफ थे, लेकिन रोलेट सत्याग्रह अंग्रेजों के खिलाफ अखिल भारतीय संघर्ष नहीं बन सका, तो ये बात गलत है यहाँ पर। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं कि क्या था ये रोलेट एक्ट जो है, इसको काला कानून भी कहा जाता था। तो ये जो कानून है उस टाइम पर जो ब्रिटिश सरकार थी उसके द्वारा भारत में जो राष्ट्रीय आंदोलन उभर रहे थे ना, एक के बाद एक आंदोलन हो रहे थे, तो उसको कुचलने के लिए बनाया गया था। उन्होंने कहा था कि जो भी राष्ट्रीय आंदोलन में भाग लेंगे या फिर जैसे कोई होते हैं ना मुख्य नेता होते हैं उनके, उनको क्या करेंगे ये लोग, मतलब ब्रिटिश सरकार को ये अधिकार प्राप्त हो गया था इस कानून के तहत, क्योंकि एक्ट पास कर दिया था, तो ब्रिटिश सरकार को ये अधिकार हो गया था कि किसी भी भारतीय पर अदालत में वो बिना मुकदमा चलाए उसे जेल में दो साल तक बंद कर सकती थी, मतलब कि उसकी बेगुनाही भी साबित करने का उसको मौका नहीं मिलेगा। तो इस तरह से इसको काला कानून भी कहा गया। तो इसी वजह से विरोध किया मोहम्मद अली जिन्ना और महात्मा गांधी ने इस एक्ट का, इसी के विरोध में रोलेट सत्याग्रह हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीयों को सरकार द्वारा संचालित या समर्थित शैक्षणिक संस्थानों में अध्ययन करने और भारत में सरकारी कार्यालयों में काम करने के अवसर प्रदान करने के लिए उपयोग किए जाने वाले मानदंड क्या हैं?
देखो, सीधी भाषा में अगर मैं बताऊं तो यहाँ पर वो मानदंड पूछे गए हैं, क्राइटेरिया पूछा गया है। जैसे आप कोई फॉर्म भरते हैं उसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है ना कि एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, क्या चाहिए आपको इस फॉर्म को भरने के लिए। वैसे ही कि अगर आप सरकारी इंस्टीट्यूट में पढ़ना चाहते हैं या फिर गवर्नमेंट जॉब चाहते हैं, गवर्नमेंट ऑफिस में काम करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको क्या क्राइटेरिया चाहिए, क्या एबिलिटी आपके अंदर हो, एबिलिटी नहीं, यहाँ पर बात करेंगे क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए हैं और सही ऑप्शन की बात करें तो पहला सही हो जाएगा ए, बी और सी। देखो, एक तो ये जाति से कनेक्टेड है, आपने देखा होगा जो रिजर्व कैटेगरीज हैं उनको मतलब कुछ छूट दी जाती है अंकों में या फिर फीस में भी छूट दी जाती है। तो जाति के आधार पर एक तरह से ये होता है, यानी कि उनकी जाति जो है रिजर्व में आनी चाहिए जब उनको उसका बेनिफिट मिलेगा। वैसे ही पारिवारिक आय भी इस पर डिपेंड करती है, जैसे कि अगर आप गरीब हैं या फिर गरीब से भी गरीब कुछ लोग होते हैं तो उनको थोड़ा सा छूट मिलती है गवर्नमेंट जॉब्स में या फिर गवर्नमेंट स्कूल्स में, थोड़ा उनको फीस में छूट मिलती है और उनका एडमिशन थोड़ा सा उससे हो जाता है, थोड़ा ईजीली हो जाता है क्योंकि वो आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं। तीसरा होता है जेंडर के बेस पर। जेंडर के बेस पर कैसे? जेंडर अगर आप आप फीमेल हैं तो फीमेल को कुछ छूट दी जाती है, कहीं कहीं पर रिजर्वेशन मिलता है कुछ जॉब्स में या फिर कुछ इंस्टीट्यूशंस में। तो ये तीनों जो है मानदंड आपके होने चाहिए अगर आप एजुकेशनल मतलब कोई इंस्टीट्यूशन में ज्वाइन करना मतलब पढ़ना चाहते हैं या तो फिर वर्क करना चाहते हैं गवर्नमेंट ऑफिसेस में, तो ये तीन चीज़ें देखी जाती हैं। तो फोर्थ ऑप्शन इसमें नहीं होगा, व्यक्ति की आय इसमें नहीं देखी जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन में दो स्टेटमेंट्स दी हुई हैं, इसमें आपको सही और गलत पहचानना है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा four, both A and B B are false, यानी कि दोनों गलत हैं। गलत क्यों है? देखो, पृथ्वी खींचने वाली शक्ति प्रदान करती है जो सौरमंडल को बांधे रखती है। पृथ्वी ये शक्ति तो प्रदान करती है लेकिन पूरे सौरमंडल को पृथ्वी नहीं देती है ये शक्ति। सौरमंडल जो है गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण बंधा हुआ है, गुरुत्वाकर्षण बल के कारण बंधा हुआ है, लेकिन वो पृथ्वी से नहीं मिलता उसको, वो एक तरह से एक दूसरे से मिलता रहता है। सौरमंडल में बहुत सारे प्लैनेट्स हैं, बहुत सारे स्टार्स हैं, तो वो एक दूसरे से ये बल जो है उनको मिलता है, तो पृथ्वी ही नहीं सबको देती है ये। तो ये गलत हो जाएगी स्टेटमेंट। और बाहरी ग्रह सूर्य से बहुत दूर हैं और चट्टानों से बने हैं। बाहरी ग्रह सूर्य से दूर हैं ये बात सही है, लेकिन चट्टानों से नहीं, ये गैसों से बने होते हैं। तो जो चट्टानों से बने हुए ग्रह हैं वो पास में होते हैं सूर्य के, तो इस वजह से ये दूसरी स्टेटमेंट भी यहाँ पर रॉन्ग हो जाएगी। यहाँ पर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो चट्टानी ग्रह हैं ये पास वाले हैं, ये चार ग्रह सूर्य के पास में हैं, और जो ये दूर वाले ग्रह हैं चार चार ग्रह जो हैं दूर हैं, ये एस्टेरॉयड बेल्ट इनके बीच में पड़ती है। और अगर इन चारों ग्रहों की बात करें जो दूर हैं, ये गैस गैसीय ग्रह कहलाते हैं, गैस से बने हुए होते हैं। तो ध्यान रखेंगे चट्टानी जो ग्रह हैं वो सूर्य के पास वाले होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गल्फ स्ट्रीम एक गर्म धारा है, इसलिए इसमें गति करने की प्रवृत्ति होती है। किस तरह की गति करने की प्रवृत्ति होती है? यहाँ पर हम बात करें सही ऑप्शन की तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। तो गल्फ स्ट्रीम जो है एक गर्म धारा है और ये ध्रुवों की ओर बढ़ती है। किस तरह से, देखो पहले मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ, फिर डायग्राम में देखेंगे। मान लो कि यहाँ पर है, ये हमने पृथ्वी का थोड़ा सा ये ड्राफ्ट बना दिया और गल्फ स्ट्रीम कुछ इस तरह से यहाँ से जा रही है। तो ये जो है ये बीच में है इक्वेटर। देखो अभी मैं ड्राफ्ट के तौर पर बता रही हूँ, क्लियर आपको अभी आगे बताऊंगी। तो मान लो ये इक्वेटर से इधर जा रही है तो ये क्या है, ये ध्रुवों की ओर बढ़ रही है। तो ध्रुव मैंने आपको बताया था ये उत्तरी ध्रुव है, ये दक्षिणी ध्रुव है। अगर इसकी गति इधर है तो मतलब क्या है, ध्रुवों की ओर ये बढ़ रही है। तो यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है ये इसी वजह से सही है। तो जो गर्म धाराएं होती हैं वो इक्वेटर से ध्रुवों की ओर बढ़ती हैं, ये इसी धारा की बात नहीं है। कुछ एक्सेप्शंस होते हैं लेकिन सभी ऐसी नहीं होती हैं। जो इक्वेटर से जा रही हैं ध्रुवों की ओर वो होती हैं बेसिकली गर्म धारा, क्योंकि इक्वेटर पर जो है गर्मी होती है काफ़ी, यहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा रहता है, तो अब ऑब्वियस सी बात है जो पानी है वो भी गर्म ही रहेगा। ऐसे ही जो इक्वेटर से नीचे की तरफ जाएंगी, नीचे भी ये ध्रुवों की तरफ जाएंगी तो ये भी गर्म धारा होंगी। लेकिन जो ध्रुवों की तरफ से इधर से आती है धाराएं वो ठंडी धारा होती है, क्योंकि उधर का जो एरिया है वो ठंडा है। तो ये कंसेप्ट ध्यान रखेंगे, इससे आपको काफ़ी ईजी रहेगा ये धाराओं की प्रवृत्ति को पहचानने में। यहाँ पर मैं आपको डायग्राम में दिखा देती हूँ। तो गल्फ स्ट्रीम की हम बात कर रहे थे, तो गल्फ स्ट्रीम है यहाँ पर ये वाली जो धारा है रेड कलर में आप देख रहे हैं, जो रेड धाराएं हैं ये है हमारी गर्म जल की धारा, और जो ब्लू कलर से आप लाइन देख रहे हैं ये हमारी ठंडे जल की धारा है। तो अगर आप एक चीज़ नोटिस करें तो ये जो पृथ्वी पर आप लाइन देख रहे हैं ये इक्वेटर है, और इक्वेटर से आप ज़्यादातर धाराओं को देखेंगे जो कुछ इस तरह से मूवमेंट कर रही हैं ध्रुवों की ओर, ये ध्रुवों की तरफ इनकी गति हो रही है, तो ये ज़्यादातर आपको गर्म धाराएं मिलेंगी। लेकिन जो ध्रुवों से इधर आ रही हैं, ये आप देख रहे हैं इनकी डायरेक्शन, ये होती हैं ठंडी धाराएं। वैसे ही नीचे की तरफ भी आप देखेंगे इक्वेटर से जो नीचे जा रही हैं वो गर्म धाराएं हैं, और जो ऊपर की तरफ बढ़ रही हैं वो ठंडी धाराएं हैं। कुछ एक्सेप्शंस आपको मिल सकते हैं, मतलब कि आ, उनके जो लोकेशन है उसके हिसाब से आपको वो थोड़ा बहुत इधर उधर मिल सकती हैं, उनकी ठंडी और गर्म प्रवृत्ति, लेकिन जो मेन कंसेप्ट है वो यही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देशांतर के बारे में कथन दिए हैं और आपको सही और गलत यहाँ पर पहचानना होगा। सही आंसर की बात करें तो ये हो जाएगा option number one, A is true B is false. देखो ए जो है, अगर देखें आप, देशांतर की सभी देशांतर रेखाएं समान लंबाई की होती हैं, जो लंबाई होती है, इसका मतलब है कि देशांतर रेखाओं की जो लंबाई होती है वो एक, एक जैसी होती है, इक्वल होती है। तो ये बात बिल्कुल सही है। अगर हम यहाँ पर पृथ्वी को ड्रॉ कर दें और यहाँ पर ये देशांतर लाइनें कुछ इस तरह से खींच दें, लॉन्गिट्यूड यानी यानी लंबी लॉन्ग, लॉन्ग से याद रखेंगे, जो हम कुछ इस तरह से लॉन्ग से इस तरह की लाइनें खींचते हैं, सीधी रेखाएं, ये होती हैं देशांतर। तो यहाँ पर जैसे आप गेंद पर लाइन खींच करके देखो, जब आप लाइन खींचोगे तो क्या होगा, बिल्कुल इक्वल आपको साइज़ मिलेगा सभी लाइंस का, तो वैसा ही है देशांतर का भी। तो इनकी जो लेंथ होती है एकदम इक्वल रहती है। दूसरा है प्राइम मेरिडियन का मान 180 डिग्री देशांतर होता है, तो ये गलत है। प्राइम मेरिडियन का मान होता है ज़ीरो डिग्री देशांतर, तो ज़ीरो डिग्री होता है ये। और जो इसके अपोजिट वाली लाइन है, यानी मान लो हमने इधर तो ये ज़ीरो डिग्री मेरिडियन बना दी और इसके अपोजिट यानी पीछे की साइड इसके होगी क्या, 180 डिग्री। अगर हम ग्लोब पर देखें तो उसकी मैं बात कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देती हूँ क्लियर, ये हम बात कर रहे थे ये वाली लाइंस की। तो अगर आप इन लाइंस को देखें तो ये बिल्कुल इक्वल इनकी लेंथ होती है, इनकी लेंथ बिल्कुल इक्वल है, सभी ये समान लंबाई की हैं। तो यही बात की जा रही है। और यहाँ पर एक चीज़ और आप देखेंगे, जो प्राइम मेरिडियन है, यहाँ पर इसका भी आप मान देख सकते हैं, ज़ीरो डिग्री पर प्राइम मेरिडियन है, ना कि वन एट्टी डिग्री पर। वन एट्टी डिग्री इसके अपोजिट वाली लाइन है, पीछे की साइड जो लाइन आ रही है वो वन एट्टी डिग्री है, तो ध्यान रखेंगे इस चीज़ को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें स्टेटमेंट दी हुई है तीन और सही गलत वही चुनना है, तो इसी तरह के क्वेश्चंस आपको इसमें मिलते हैं। सही ऑप्शन हो जाएगा three, only A and C are true. A और सी जो है ये ट्रू है। जैसे कि अगर हम बात करें ए की, तो विश्व के ताप क्षेत्रों को अक्षांशों के अनुसार वर्गीकृत किया गया है। हीट जोन्स के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं, तो बात बिल्कुल सही है। इसको मैं अभी क्लियर कर देती हूँ। हीट जोन्स कुछ इस तरह से बने हुए हैं, जो आप ये अक्षांश लाइनें देख रहे हैं, इन्हीं के आधार पर ये ताप जो कटिबंध है वो बनाए गए हैं, हीट जोन्स बनाए गए हैं। तो कर्क रेखा से मकर रेखा के बीच का जो जगह है ये आता है किसमें, टोरिड जोन में या फिर उष्ण कटिबंध में। और ये ऊपर वाली जो लाइन है ये वाली साढ़े छियासठ डिग्री, साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ और साढ़े छियासठ डिग्री साउथ, इन दोनों बीच के लाइन का जो जगह है ये कहलाता है टेम्परेट जोन, यानी कि उत्तरी शीतोष्ण कटिबंध और दक्षिणी शीतोष्ण कटिबंध। तो नीचे वाले को दक्षिणी नाम दे दिया है और ऊपर वाले को उत्तरी नाम दे दिया है। और फिर इसके बाद का आ जाता है फ्रीजिड जोन में, जहाँ की बर्फ़ जमी रहती है, बहुत ही ठंडा इलाका है। तो किसके आधार पर ये बटा हुआ है, अक्षांश रेखाओं के ऊपर। तो अक्षांश रेखाओं के हिसाब से बटा हुआ है, यहाँ आप देख सकते हैं क्लियरली। तो पहला जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है। उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों को मिलाने वाली काल्पनिक रेखाएं देशांतर कहलाती हैं, तो ये बात गलत है। उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव कहाँ पर है, देखो उत्तरी ध्रुव और ये है दक्षिणी ध्रुव। तो ये देशांतर लाइन जो बीच से होकर के गुजरती है, तो ये एक जगह पर तो नहीं मिल रहे ना उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव, तो इसीलिए ये स्टेटमेंट गलत है यहाँ पर। और यहाँ पर सी की बात करें तो सभी देशांतर समान लंबाई के होते हैं, ये भी हमने लास्ट क्वेश्चन में भी देखा था, तो ये भी बात बिल्कुल सही है, इसीलिए ए और सी सही हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखो एक चीज़ और समझ लेते हैं, उत्तरी और दक्षिणी ध्रुवों को जो मिलाने वाली काल्पनिक रेखा है उसको अक्ष कहते हैं। वो है ना अक्ष, पृथ्वी का जो अक्ष आपने सुना है वो होता है अक्ष। तो यहाँ पर इसीलिए बी स्टेटमेंट जो है रॉन्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की भौतिक विशेषताओं को पढ़ाते हुए एक शिक्षक छात्रों को भारत के भौतिक मानचित्र पर विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला में बहने वाली नदियों को चिन्हित करने के लिए कहता है। यानी कि जो विंध्य और सतपुड़ा पर्वत हैं उनके बीच जो बहती हैं नदियाँ उनको दर्शाना है। तो निम्नलिखित में से कौन सी नदी वह छात्रों को बनाना चाहती है? यानी कि इनडायरेक्टली हमसे पूछा है कि विंध्य और सतपुड़ा पर्वतमाला से होकर बहने वाली जो नदियां हैं उनके नाम बताओ। तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा नर्मदा और ताप्ती। मैप में इनको देख लेते हैं। तो यहाँ पर देखो मैं आपको बता दूं, ये जो आप ब्लू कलर में ये लाइन देख रहे हैं ये है नर्मदा नदी, और यहाँ पर ये विंध्या रेंज है, ये छोटा सा दिख रहा है विंध्या रेंज। तो नर्मदा नदी विंध्या रेंज से होकर के बह रही है और यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो ये सतपुड़ा रेंज है। आप चाहें तो इसे बड़े मैप पर देख सकते हैं खुद से जूम करके। और यहाँ से ये नीचे जो लाइन आप देख रहे हैं ब्लू कलर की, ये ताप्ती नदी बह रही है। तो ये इन पर्वतमालाओं से होकर के बहती हैं ये दोनों नदियाँ। तो यहाँ पर जो ऑप्शन वन है वो करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महासागरीय धाराओं के बारे में निम्नलिखित दो कथनों पर विचार करें और सही विकल्प का चयन करें। तो स्टेटमेंट दी है बेसिकली ओशन करंट्स पर, जो कि हमने क्वेश्चन इसका पहले भी देखा है। करेक्ट ऑप्शन चुन लेंगे तो ये हो जाएगा option number three, both A and B are true. तो दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। जिन क्षेत्रों में गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं वे दुनिया का सबसे अच्छा मछली पकड़ने का मैदान प्रदान करते हैं। यानी कि जो फिशिंग ग्राउंड्स होते हैं वो ऐसी जगह पर होते हैं काफ़ी अच्छे कि जहाँ पर गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं। गर्म और ठंडी धाराओं के बारे में मैंने बताया था आपको कि जो ठंडी धाराएं हैं वो ध्रुवों की तरफ से इक्वेटर की तरफ बहती हैं और जो गर्म धाराएं होती हैं वो इक्वेटर से ध्रुवों की ओर बढ़ती हैं। और जिन क्षेत्रों में गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं वे नेविगेशन के लिए कठिन क्षेत्र हैं, यानी नेविगेशन वहाँ पर डिफ़िकल्ट हो जाता है। जो ये जलयान वगैरह होते हैं इनको डिफ़िकल्टी होती है इनका रास्ता फाइंड आउट करने में। तो ये बात बिल्कुल सही है यहाँ पर।
दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पर आप देख भी सकते हैं ओशन करेंट्स को, तो गर्म मैंने बताई थी रेड कलर से दिखाई गई है और ब्लू कलर से दिखाई गई हैं ठंडी धाराएं। तो यहाँ पर आप देखें, देखो यहाँ पर ये ठंडी धारा आके मिल रही है और ये इधर से गर्म धारा आ रही है। तो यहाँ पर एक तरह से ये जोन बन जाता है वही वाला मछली पकड़ने वाला। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा मछली का एक तरह से कहेंगे उत्पादन होता है। तो यहाँ पर बात करें तो जिन क्षेत्रों में गर्म और ठंडी धाराएं मिलती हैं, दुनिया का सबसे अच्छा मछली पकड़ने का मैदान ये प्रदान करते हैं। फिशिंग ग्राउंड जो हैं काफ़ी अच्छे होते हैं यहाँ पर। और यहाँ पर क्योंकि दोनों धाराएं मिलती हैं तो यहाँ पर कोहरे का मौसम होता है, जिसकी वजह से नेविगेशन मुश्किल होता है। तो जो जलयान वगैरह होते हैं, जो शिप वगैरह जाते हैं उधर से, उनको दिशा का पता लगाने में बहुत ज़्यादा कठिनाई महसूस होती है। तो ये थी हमारी आज की क्लास। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। If you have any query then please ask me in comment section. और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को, अपने रिलेटिव्स को, और सब्सक्राइब भी कर लें चैनल को, जिससे कि आपको सभी अपडेट्स एंड नोटिफिकेशन मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए stay connected and keep watching study more knowledge. Thanks for watching.